कंगना रनोट को इस फेमस परस्नालिटी ने कर दिया बुरी तरस लैम कहा कि नफरत फैलाने वाली को जेल में जाना चाहिए अक्ट्रिस के खिलाफ दर्जुई पुलिस कम्प्लेंट क्या है पुरी खबर आए जानते हैं दिल्ली सिक गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमिटी के अध्यक्ष और शिरुमन यकाली दल की नेता मंजिंदर सिंग सिर्सा द्वारा भी नेत्री कंगना रनोट पर दिल्ली में देश्ट्रो का केस दच कराया गया है शनिवार को अपने एक बयान में कंगना पर गुस्सा जाहिर करते हुए सिर्सा ने एक्ट्रिस पर हमेशा मुड़काव कमेंट करने का आरोप लगाया और उनकी मानसिक्ता को घटिया करार दिया दरसल टाइमस ओफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी द्वारा तीनों कृश्री कानुन बिलो को वापस लेने के बाद कंगना रनोट के विवादित बयान पर अपना गुस्सा जाहिर करते हुए मंजिंदर सिंग सिर्सा ने कहा कि एक्टरिस को या तो जेल में डालना चाहिए या फिर मेंटल हॉस्पिटल में सिर्सा का आरुप है कि कंगना रनोट का बयान ओची मानसिक्ता को धर्शाता है इतना ही नहीं उन्होंने आगे कंटिन्यू करते हुए कहा की ये कहना कि खालिस्तानी आतंकवादियों के कारण तीनों कृषिक आनूनों को निरस्त किया गया ये किसानों का अपमान है वो नफरत की एक फैक्टरी है इंस्टेग्राम पर उनके गुरूनित कंटेंट के लिए हम सरकार से सक्त कारवाई की मांग करते हैं उनकी सुरक्ष और बदमिश्री को ततकाल वापस लिया जाना चाहिए उन्हें या तो मानसिक अस्पताल में डाल द बहुत ही भदी शबदावली का इस्तमाल कर रही है सिखों के खिलाफ नफरत फिला रही है आज मैंने देश के राष्टपती जी से भी आग्रे किया है राष्टपती जी जो आपने इसको पदम शिरी से सनमानित किया ये पदम शिरी की गरिमा को बहुत बड़ी चोट है एक कैसे इनसान को पदम शिरी देना जो हर वक्त नफत फिलाता हो दूसे धर्मों के उपर हमला करता हो उनको ये कहता हो कि जूते की नीचे कुछला गया था इनको तो मैं उमीद करता हूं कि राष्टपती जी जुरूर इसकी उपर पुने विचार करेंगे साथ में कल हम प्ली स्टेशन में कंगना रनावत के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराएंगे इस बार इस केस को कंक्लूजन तक लेके जाना कंगना रनावत की जमानत ना हो कंगना रनावत को जेल के सलाकों के पीछे जाना पड़े इसके लिए दिली सिक गुर्द्रा मेंजमेंट कमेटी वच आपको ये जुरूर देखना चाहिए जब तो इसको मूवियों में पैसे बनाने है तब ये हिंदू, मुसल्मान, इसाई कुछ नहीं देखती सब के साथ जाके खड़ी होती है और जब इसको फॉल्वर चाहिए तो तब आपको इस्तमाल करती है और जो लोग मुझे धंकियां देरी में उनको भी चितावनी देना चाहता हूँ, कल मुंबई में रहूंगा, खार प्लिस्टेशन में भी जाऊंगा, जो तुम कर सकते हो कर लेना, लेकिन कंगना रनावत को छोड़ने वाला नहीं हूँ इस बार आपको बता दे कि सिर्चा ने दिल्ली पुलिस के समख्ष, एक्ट्रेस के खिलाफ दर्श कराई गई शिकायट की कौपी भी शेयर की है, फिलहाल देखना होगा कि आखिर इस पूरे मामले में क्या और कैसा होगा, एक्ट्रेस कंगना रनावत का रियाक्शन इस न्यूस पर आप हमें बताए अपनी राए, अल्सो दो लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब तो बॉलिवुड नाओ उन फेस्बुक, इंस्टेग्राम और यूट्यूब